So dear students, नमस्कार। मैं हूं Dr. Nutan Prakash विश्वकर्मा और हमने लास्ट कुछ दिनों से Biostatistics की एक सीरीज स्टार्ट की है जी हम जिसमें हम Statistics के बारे में सब कुछ डिस्कस कर रहे हैं। तो इसके बारे में काफ़ी लेक्चर मैं ले चुका हूँ। तो जैसा मैंने स्टार्टिंग में डेफिनेशन में बताया था कि स्टैट में हम करते क्या हैं, बेसिकली ये एक ऐसी ब्रांच है साइंस की जिसमें हम डेटा का कलेक्शन करते हैं, उसका ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, डेटा का Classification करते हैं, अगर जरूरत पड़ी तो उसका प्रेजेंटेशन करते हैं और फाइनली एनालिसिस करके उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं और किसी कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। तो Statistics में हम जो कुछ भी कर रहे हैं वो सब डेटा के बारे में, डेटा के आसपास ही है, क्योंकि जो क्रूड जो रिक्वायरमेंट है बच्चों वो डेटा है। तो हम आज इस वीडियो में देखेंगे कि एक्चुअल में डेटा होता क्या है और कितने तरीके का डेटा होता है और उसका हम Classification कितने बेसिस पर कर सकते हैं। ये जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ही जनरलाइज है। ये जरूरी नहीं है कि ये Biostatistics का हो, ये कोई भी Statistics, कोई भी, मैंने आपको बताया कि बायोस्टैट में जैसा कुछ होता नहीं है। जब हम बायोलॉजिकल एग्जांपल्स लेते हैं, जब हम बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स लेते हैं जिनको हम एड्रेस करते हैं Statistics के थ्रू, तो उसको हम Biostatistics बोलते हैं। तो जो थियरी आप पढ़ रहे हो, अगर बायोलॉजी वाला उसे यूज करता है तो उसे बायोस्टैट बोलेंगे, अगर उसे बिजनेस का कोई पर्सन यूज करता है तो वो बिजनेस Statistics बोल सकता है, कोई फार्मेसी का बंदा है तो वो भी उसे यूज करता है, इंजीनियरिंग के लोग भी यूज करते हैं, इकोनॉमिक्स वाले भी यूज करते हैं सेम फार्मूला को। तो यहाँ पर हम बात करने जा रहे हैं डेटा की। तो ये जरूरी नहीं है कि बायोलॉजिकल डेटा पे अप्लाई होता हो, एक बहुत ही जनरलाइज मैं बताने जा रहा हूँ कि डेटा कितने टाइप के हो सकते हैं और उनको हम कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं, कितने टाइप से क्लासीफाई कर सकते हैं। तो it's a kind of एक थ्योरेटिकल आपका सेशन होने वाला है आज का, जिसके बारे में जिसमें हम डेटा के बारे में बात करेंगे। सो, डेटा क्या होता है basically? Data is a collection of facts. बहुत सारे फैक्ट्स का कलेक्शन। जैसे वो फैक्ट क्या हो सकते हैं, वो नंबर हो सकते हैं, वो वर्ड हो सकते हैं, आप कोई चीज़ का मेजरमेंट कर सकते हो वो होता है, ऑब्जर्वेशन करते हो वो हो सकता है, या किसी भी चीज़ का डिस्क्रिप्शन करते हो वो भी हम डेटा बोल सकते हैं। जैसे एग्जांपल देखिएगा, number of farmers in a block, किसी पर्टिकुलर ब्लॉक में, किसी पर्टिकुलर विलेज में कितने नंबर ऑफ फार्मर है, ये एक डेटा है। किसी पर्टिकुलर मंथ में या किसी पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में कि, कि, कितने दिनों में कितनी बारिश हुई, ये भी एक डेटा है। किसी पर्टिकुलर स्टेट में कोई पर्टिकुलर क्रॉप है वो कितने एरिया में उगाई गई है, वो अगेन डेटा है। तो डेटा मैंने आपको बताया था कि डेटा दो तरीके का हो सकता है। जब आप उसे सिर्फ डिस्क्राइब कर सकते हो वो क्वालिटेटिव हो सकता है, उसको कोई नंबर में आप रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, तो उसको हम क्वालिटेटिव डेटा बोलते हैं।
जब उसे आप नंबर में रिप्रेजेंट कर पाओगे तो उसको हम क्वांटिटेटिव बोलते हैं। और क्वांटिटेटिव के दो टाइप होते हैं, या तो डिस्क्रीट होता है या तो कंटिन्यूअस होता है। डिस्क्रीट में ऐसा होता है कि बेसिकली जब आप काउंटिंग करते हो, तो जब आप कोई नंबर की काउंटिंग करते हो, जैसे आपकी क्लास में अगर हम देखें कि कितने बच्चे हैं, तो सपोज सिक्सटी बच्चे हैं, तो हम ऐसा नहीं बोल सकते कि सिक्सटी पॉइंट वन है या फिफ्टी नाइन पॉइंट नाइन है। हम हमेशा या तो वन होगा बच्चा, या तो टू होगा, या तो थ्री होगा, मतलब कंप्लीट इंटीजर में ही हम उसे एक्सप्रेस कर पाएंगे। तो ऐसे नंबर्स को हम, ऐसे डेटा को हम बोलते हैं डिस्क्रीट क्वांटिटेटिव डेटा। और जब उसे, जब आप कोई चीज मेजर मेजरमेंट करते हो, जैसे आपकी हाइट है, जैसे आपका वेट है, तो वो डेसिमल में आ सकता है। तो जब भी कोई डेटा हो जिसको हम डेसिमल में लिख सकते हो, तो ऐसे डेटा को हम बोलते हैं कंटिन्यूअस क्वांटिटेटिव डेटा। तो देखते हैं हमारे Statistics में जो डेटा होता है वो कितने तरीके का हो सकता है, है ना। तो डेटा जैसे मैंने बताया कि data are the value we get when we measure or observe a variable. मतलब वो डेटा वो ऐसी वैल्यू है जिसे या तो हम मेजर करते हैं या ऑब्जर्व करते हैं या काउंट करते हैं तो मिलता है। तो ऐसा डेटा जो हम सेंसस के थ्रू या सर्वे के थ्रू या रूटीन एक्सपेरिमेंट में हम जनरेट करते हैं किसी सोर्सेस से, तो चाहे वो सेंसस से डेटा, सेंसस मतलब जनगणना होता है जब लोगों की अकाउंटिंग करनी होती है, या सर्वे कोई हम कंडक्ट करते हैं फील्ड में जाकर के लोगों से पूछते हैं, या हम अपने लैब में कोई डेटा को जनरेट करते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट करके जनरेट करते हैं। जैसे हम बायोलॉजिकल साइंस में, तो हम जो एक्सपेरिमेंट करेंगे लैब में, तो जो डेटा जनरेट होगा उसको हम रॉ डेटा बोलते हैं, है ना। और जब रॉ डेटा को हम ग्रुप या क्लास में डिवाइड कर देते हैं तो उसको ग्रुप डेटा बोलते हैं। तो दो तरीके का डेटा हो सकता है, ऐसे ही रखा हुआ आपने तो उसको रॉ डेटा बोल दिया, और अगर उसमें ग्रुप कर दिया या क्लासेस वगैरह बना दी तो उसको हम ग्रुप डेटा बोलते हैं, है ना। तो डेटा दो तरीके का हो सकता है, अनग्रुप्ड हो सकता है और ग्रुप्ड हो सकता है। जब हमने मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी पढ़ा था तो उसमें आपको बताया था कि डेटा को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया था, अनग्रुप्ड पढ़ा था और ग्रुप पढ़ा था। तो ग्रुप में भी दो बताए थे आपको, एक डिस्क्रीट बताया था, दूसरा कंटिन्यूअस बताया था। तो आप इसके बाद भी मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको पहले पढ़ना है तो आप मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी जाके पढ़ सकते हो, प्ले लिस्ट में सारे वीडियोस अवेलेबल है। तो दो तरीके के डेटा होते हैं बेसिकली। अगर हम डेटा की कैरेक्टरिस्टिक्स पे बात करें तो तो डेटा को बेसिकली अगर देखा जाए कि जो ऐसे डेटा जो हम एक्चुअल ऑब्जर्वेशन करते हैं या मेजरमेंट करते हैं या काउंटिंग करते हैं, जो हम करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, Primary Data बोलते हैं, ठीक है ना। तो जो अगर कोई डेटा, चाहे वो हम सेंसस से लें, चाहे वो हम सर्वे करके लें या काउंटिंग करें या मेजरमेंट करें, तो उन सारे डेटा को हम क्या बोलेंगे, Primary Data बोलेंगे। और ऐसे होता है सेकेंडरी डेटा। सेकेंडरी डेटा वो डेटा होता है जो हम दूसरे रिकॉर्ड से ले लेते हैं, रेडीमेड ले लेते हैं कहीं से, उसको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी डेटा बोलेंगे।
किसी और ने काम करके रखा हुआ है और उसको हम ले ले रहे हैं अपने काम के लिए, उसको हम सेकेंडरी डेटा बोलेंगे। और जब हम खुद करेंगे या अपने बिहाफ पे हम किसी से करवाएंगे तो वो हमारा Primary Data होगा। लेकिन अगर किसी ने करके रखा होगा और उसको हम ऐसा अपने में कोट कर ले रहे हैं तो उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी डेटा। तो चलिए पहले हम Primary Data की बात करते हैं और बाद में डिटेल में हम किसकी बात करेंगे, सेकेंडरी डेटा के बारे में बात करेंगे और ये भी देखेंगे कि आखिर जो सेकेंडरी डेटा है उसका सोर्सेस क्या है। तो पहला हम बात करने जा रहे हैं Primary Data की। तो बताया आपको the data which is collected by actual observation, मतलब आपने एक्सपेरिमेंट किया है लैब में, ऑब्जर्वेशन और मेजरमेंट किया है या कोई चीज काउंट की है, तो उसको हम Primary Data बोलेंगे। अगर आपका कोई रिसर्च वर्क है, आपने खुद डेटा जनरेट किया है, किसके थ्रू जनरेट किया है, या ऑब्जर्वेशन के थ्रू या मेजरमेंट के थ्रू या काउंटिंग के थ्रू, तो उसको हम Primary Data बोलेंगे। तो primary data is collected in any of the following data. जब आप बायोलॉजिकल साइंस की बात करते हो तो आप क्या कर सकते हैं कि आप अपने लैब में एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, या अगर कोई इकोनॉमिक्स का है काम कर रहा है या कोई सर्वे का वर्क कर रहा है, तो अलग अलग तरीके से हम डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक जनरलाइज टर्म बता रहा हूँ, ये बायोलॉजी में अप्लाई हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो एक जनरलाइज पूरे Statistics में हम बात कर रहे हैं कि Primary Data कैसे कलेक्ट करें। तो कई सारे मेथड हो सकते हैं, जैसे Direct personal इंटरव्यू। अगर किसी पर्सन से आपको डेटा कलेक्ट करना है तो डायरेक्टली आप पर्सनली इंटरव्यू कर सकते हो, Indirect oral interview कर सकते हैं आप, information from correspondent, mailed questionnaire method और शेड्यूल सेंट थ्रू enumerator. देखते हैं एक एक करके डिटेल में ये क्या होता है। तो नंबर वन है जिसको बोलते हैं direct personal interview. Direct personal interview का मतलब क्या है कि the person from whom information are collected are known as informants और रिस्पोंडेंट्स। मतलब आप जिस पर्सन से डेटा को इकट्ठा कर रहे हो, डेटा का पता कर रहे हो, डेटा को रिकॉर्ड कर रहे हो अपने एक्सपेरिमेंट के लिए, अपने रिसर्च के लिए, तो जो इंफॉर्मेशन दे रहा है उसको हम इंफॉर्मेंट्स या रेस्पोंडेंट्स बोलते हैं, जिनका डेटा आप कलेक्ट कर रहे हो। जैसे अगर कोई है मान लीजिए जेनेटिक्स का है, अगर आप कोई आप जेनेटिक्स पे काम कर रहे हो, कोई इनहेरिटेड डिजीज पे काम कर रहे हो, तो आप किसी पर्सन के घर जाते हो और उसको पूछते हो, आप इंक्वायरी करते हो कि भाई आपको कोई डिजीज जो जेनेटिक डिजीज है वो है, आपके पिताजी को थी, आपके पेरेंट्स को थी, तो डेटा आप उससे कलेक्ट कर रहे हो। तो जो डेटा का हमारे को जानकारी दे रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, इंफॉर्मेंट या रिस्पोंडेंट। और जो डेटा कलेक्ट कर रहा है, जो दे रहा है, उसको इंफॉर्मेंट या रिस्पोंडेंट बोलेंगे, और जो कर रहा है उसको भी इन्वेस्टिगेटर बोलेंगे, क्योंकि हम अपना रिसर्च कर रहे हैं। So the investigator personally meet them and ask question to gather the necessary information. मतलब जो इन्वेस्टिगेटर है वो डायरेक्टली रेस्पोंडेंट से मिलेगा और उससे क्वेश्चन पूछ करके उसका डेटा इकट्ठा करेगा। उसका मेरिट क्या है इस मेथड का? पहला मेथड है पहली मेरिट इसकी है, the collected information are likely to be uniform and accurate. The investigator is there to clear the doubt of the informants. मतलब क्या हुआ कि जो इन्वेस्टिगेटर है वो खुद डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, तो वो जो भी आपका रिस्पोंडेंट है या जो इन्फॉर्मेंट है जो जानकारी दे रहा है तो उसमें कंसिस्टेंसी रहेगी, एक्यूरेसी रहेगी, क्योंकि अगर वो कुछ डेटा गलत भी बता रहा है तो उसको गाइड करने के लिए कौन बैठा होगा, इन्वेस्टिगेटर बैठा होगा। तो डेटा ऐसे केसेस में क्या होता है, एक्यूरेट होता है। Number two, people willingly supply information because they are approached personally, hence more response is noticed in this method than than any than in any other method. इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें चूंकि हम पर्सनली इस टाइप के रिसर्च के लिए हम पर्सनली अप्रोच करते हैं रिस्पोंडेंट को, इसलिए जब आप किसी को पर्सनली अप्रोच करते हो तो कंपैरेटिवली रिस्पॉन्सेस ज़्यादा देने के चांसेस होते हैं। तो ये इसका प्लस पॉइंट है। बस इसकी लिमिटेशन क्या है? लिमिटेशन ये है कि अगर आपका सैंपल साइज ज़्यादा है, आपको ज़्यादा लोगों का डेटा इकट्ठा करना है, तो आपको सबको पर्सनली विजिट करना पड़ेगा। तो ऑब्वियस अगर पर्सनली आप सबके घर घर जाओगे तो बहुत सारा कॉस्टली हो जाएगा और बहुत सारा टाइम लगने वाला है। और अगर बहुत ज़्यादा लोगों को आपको करना है तो ये, और जो बहुत बड़े एरिया में लोग हैं, पूरी कंट्री के लोगों को मान लीजिए डेटा आपको इकट्ठा करना है या किसी स्टेट के लोगों को करना है या किसी इवन डिस्ट्रिक्ट का भी करना है, तो डेटा बहुत मतलब एरिया अगर बहुत बड़ा है तो आपको ट्रैवल करना पड़ेगा, किसी के घर जाओगे वो जवाब देगा नहीं देगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो ऐसे में जो आपकी रिसर्च की कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो दूसरा मेथड हम देखते हैं, indirect oral interview. Indirect oral interview क्या होता है ये हम समझने की कोशिश करते हैं। इस मेथड में क्या करते हैं कि जो हमारा इन्फॉर्मेंट या करस्पॉन्डेंट है, हम डायरेक्टली उससे क्वेश्चन नहीं पूछते। उसको जो जानने वाले लोग हैं, जो उसके विटनेस हैं या पड़ोसी हैं, नेबर या फ्रेंड्स हैं या कोई थर्ड पार्टी है जो नेसेसरी इंफॉर्मेशन सप्लाई कर सकती है, उससे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो जैसे आपको आपको कोई मान लिया सर्वे करना है तो आपको आपको जानकारी लेनी तो आप किसी सोसाइटी में चले जाइए, तो सोसाइटी में जब जाओगे तो वहाँ का जो प्रेसिडेंट होगा, जो प्रमुख होगा, आप उससे पूछ सकते हो कि वो सारे लोगों को, मैक्सिमम लोगों को जानता होगा। आप किसी ग्राम सभा में जाओगे तो वहाँ का जो जो सरपंच होगा आप उससे पूछ सकते हो, प्रधान है उससे पूछ सकते हो, क्योंकि उसको लगभग लगभग अपने जो एरिया है उसके बारे में जानकारी पता होगी। तो इसमें क्या होगा, चूंकि एक ही आदमी सारे लोगों की जानकारी दे देगा तो आपका काम फटाफट हो जाएगा। तो इसकी मेरिट क्या है? For almost all the survey of this kind the informant lies within a closed area, hence the time and cost are less. कम लोगों को कांटेक्ट करना पड़ता है, कम एरिया में लोग रहते हैं, एरिया में है ना, तो इसलिए कुछ सर्वे के लिए यही एक मेथड अवेलेबल होता है, तो ये जल्दी हो जाता है। लेकिन इसकी लिमिटेशन क्या है? लिमिटेशन ये है कि जिस फ्रेंड से या रिलेटिव से या किसी पर्सन से आप पूछ रहे हो, अगर उसने सही डेटा दिया तो ठीक है, अदरवाइज क्या होगा, अगर एक आदमी थोड़ा बहुत गलत डेटा दिया तो आप जब आप रिसर्च करोगे तो आपका जो कंक्लूजन आएगा वो गलत आएगा, है ना। तो यहाँ पर जो है जो ट्रुथ है उसको डिस्टॉर्ट किया जा सकता है।
नेक्स्ट देखते हैं Information from correspondent. Information from correspondents का मतलब क्या होता है? ये बेसिकली ऐसे केसेस में जब आपके पास बहुत सारे लोगों का डेटा लेना है तो जो रिसर्चर है वो कहाँ पर जाएगा, कितनी जगह पर जाएगा, उसकी लिमिटेशन है। तो एक काम कर सकते हैं, कुछ जो लोकल एजेंसीज हैं उनको हायर कर लें कि आप हमारे बिहाफ पे ये काम कर दीजिए। कुछ प्रोफेशनल्स को हम हायर कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे मान लो कोई एक पॉलिटिकल पार्टी है और उसको इंटरनली पता करना है कि आखिर किस कॉन्स्टिट्यूंसी में किसको वोट दे, कौन लीडर है जो ज़्यादा पॉपुलर है। तो मान लो कोई जो पार्टी है तो पार्टी है तो उस कॉन्स्टिट्यूंसी में तीन चार उम्मीदवार होंगे, वो बोल रहे होंगे मुझे टिकट दो। सेम पार्टी में तीन चार लोग बोलते होंगे मैं जीत जाऊंगा, आप मुझे टिकट दो। तो जो लीडर है वो जो टॉप की लोग हैं वो किसको किसको देंगे, क्योंकि सारे लीडर क्लेम कर रहे हैं कि अगर आप हमें टिकट दोगे तो हम जीत जाएंगे, है ना। तो ऐसे केस में कंपनी तो क्या कर सकती है, पार्टी क्या कर सकती है, पार्टी उसको टिकट देना चाहेगी जो जीतने के चांसेस ज़्यादा हो। तो वो क्या करेगी, ऑब्वियस है जो टॉप लीडरशिप है उसके पास टाइम तो नहीं है कि जाके कॉन्स्टिट्यूंसी में पूछे कि भाई कौन लीडर है जो ज़्यादा पावरफुल है, कौन है जो ज़्यादा पॉपुलर है पब्लिक के बीच में। तो वो उसने क्या किया कि उसने कुछ लोकल एजेंसीज को हायर कर लिया कि आप एक सर्वे करके आप हम, हम आप पे ट्रस्ट करते हैं, हम आपको बदले में पैसे भी दे सकते हैं, आप पे करेंगे, आप हमें इंटरनली सर्वे करके बता दीजिए कि हम किस कैंडिडेट को टिकट दें तो उसके जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो वो उनके पास रिपोर्ट आ जाएगी और उसके बेसिस पर वो डिसाइड करेंगे किसको टिकट देना है, है ना। तो जैसा मैंने बताया कि चूंकि मैं इसको बायोस्टेट में पढ़ा रहा हूँ, लेकिन ये नॉर्मल आपके इकोनॉमिक्स के लिए हो चाहे पॉलिटिक्स के लिए हो, हर चीज़ें अप्लाई हो सकती है। अगर ये बायोलॉजिकल चीज़ें हैं तो अगर आपको कोई डिजीज पे काम करना है तो आप उसके हिसाब से लोकल एजेंसीज को हायर कर सकते हो जो उसका सर्वे करके आपको देगी। ऑब्वियस है उसके बदले आपको आपको पे करना पड़ेगा। So for certain kind of primary data collection this is the only method available. This method is very cheap and expeditious. आपको पर्सनली जाना नहीं है, लोकल जो एजेंसीज हैं वो काम करके देंगी आपको। And the quality of data collected is also good due to long experience of local representative. इसका मतलब क्या हुआ, जिस कंपनी को आप हायर करोगे ऑब्वियसली उनका काम चौबीस घंटे का यही होता है, तो they are trained professionals, तो वो क्या करेंगे आपको डेटा अच्छे से करके देंगे। लेकिन लिमिटेशन क्या है कि जो लोकल एजेंट और करस्पॉन्डेंट है अगर उन्होंने वो सीरियस नहीं हुए, उन्होंने डेटा को फॉल्सिफाई कर दिया, तो अल्टीमेटली आपके रिसर्च पर फर्क पड़ेगा। और क्या हो सकता है, फोर्थ Mailed questionnaire method. ये पुराना मेथड है, तो उसमें क्या करते थे, under this method a list of question is prepared and is sent to all the informant by post. क्या करते थे, लेटर लोगों के घर भेज देते थे, और ताकि वो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से चलो एक रिटर्न लिफाफा भी उसमें डाल दो, और पुराने ज़माने की बातें हैं, उनसे जो क्वेश्चन पूछोगे वो वापस से आपको पोस्ट रिटर्न कर देंगे। अभी ज़माना थोड़ा चेंज हुआ है, अब आप क्या कर सकते हो, उनको मेल कर सकते हैं। और चूंकि आप पर्सनली आपको मिलने नहीं जाना, किसी एजेंट को हायर नहीं करना है, सिर्फ आपको मेल करना है। अगर आप वो मेल का जवाब आपको दे देता है, या आज की डेट में टेक्नोलॉजी बहुत आगे हो गई है, आप ऑनलाइन सर्वे कर सकते हैं, है ना, ऑनलाइन फॉर्म आप बना सकते हैं, डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं, तो इसमें आपको कोई पैसा वगैरह नहीं लगेगा।
और लोग विलिंगली क्या करेंगे, आपको जवाब दे देंगे। तो मेरिट क्या है, it is relatively cheap. अगर आप इंटरनेट का यूज करते हो तो ऑलमोस्ट फ्री भी हो जाएगा। It is preferable when the informants are spread over a wide area. आपको पूरे वर्ल्ड से करना है तो जहाँ जहाँ भी आप अपना लिंक भेज पाए वहाँ के लोग आपको आपके सर्वे में आपको जुड़ जाएंगे। It is fast if the informant respond duly. अगर फटाफट रिस्पॉन्ड देते हैं तो आपको बहुत जल्दी काम हो जाएगा। लेकिन इसकी लिमिटेशन क्या है, where the informants are illiterate. अगर ऐसी पब्लिक जो इलिटरेट है, जिसके पास इंटरनेट की रीच नहीं है, ऑब्वियसली उसमें मेथड काम नहीं करेगा। And it is possible that some of the person who receive the questionnaire do not return them, their action is known as non response. हो सकता है कि किसी को आप मेल करें या किसी को आप चिट्ठी भी भेजें, वो उसका आपका जवाब ना दे तो वो नॉन रिस्पॉन्स हो जाएगा। आगे बोलते हैं schedule sent through enumerator. Schedule sent through enumerator का मतलब क्या होता है कि आप किसी के घर पर्सनली मिलने जाइए या आपके बिहाफ पे कोई जाएगा, लेकिन वो कैसे ऐसे किसी के घर नहीं पहुंचाना है, आप उसे प्रॉपर सही टाइम पूछ करके कि आप कब अवेलेबल होंगे, तो उसके घर पूछ के आप जाओगे, टाइम लेकर के जाओगे, तो उसको बोलता है शेड्यूल सेंट थ्रू एन्यूमरेटर। जब वो पब्लिक जब वो पर्सन अवेलेबल होगा घर पे या अपने कन्वीनियंट टाइम पर आपको बताएगा, तब जाके उसका डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। इस मेथड की बेनिफिट क्या है? इस मेथड का बेनिफिट ये है कि it is can be adopted even if the informants are illiterate, है ना। तो अगर इलिटरेट कोई भी है तो भी जाके क्वेश्चन तो पूछ ही सकते हो, और वो कब घर पे रहता है, कब वो कंफर्टेबल है, वो बता देगा, आप उसके हिसाब से जाके डेटा कलेक्ट कर सकते हो। और चूंकि non response is almost nil, इसका मतलब क्या हुआ कि जो नॉन रिस्पॉन्स है इसमें लगभग लगभग नील होता है। नील इसलिए होता है क्योंकि जब किसी से अपॉइंटमेंट लेके आप उसके घर जा रहे हो तो ऑब्वियस है वो जब कंफर्टेबल होगा तभी आपको बुलाएगा। तो ऐसे केसेस में नॉन रिस्पॉन्सेस काफी कम हो। नेक्स्ट देखिए, the information collected are reliable, क्योंकि आपने पर्सनली उसे अप्रोच किया है। Number four, the enumerator can be properly trained for the same. Obvious है जो एन्यूमरेटर होगा, जो जो कलेक्ट कर रहा होगा डेटा को, वो काफी ट्रेंड होगा। इसकी लिमिटेशन क्या है? कॉस्टलीएस्ट मेथड है, जैसे आपको पहले केस में बताया था। पहले केस में क्या है, वैसे पहुंच जाते थे रैंडमली और यहाँ पर पूछ के जा रहे हैं, भाई इतना अंतर है। और इसमें क्या होगा कि जो एन्यूमरेटर है, जो रिसर्च करने वाला, डेटा कलेक्ट करने वाला है, उसको अच्छे से क्या करना पड़ेगा, अगर वो ट्रेंड है तो डेटा अगर थोड़ा बहुत इधर उधर भी होगा तो उसको करेक्ट कर लेगा, यूनिफॉर्म इन्फॉर्मेशन रखेगा। अब हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट, ये हमारे कुछ मेथड्स रहे, they may or may not be applicable on the biological sciences. So next हम बात कर रहे हैं सेकेंडरी डेटा। सेकेंडरी डेटा क्या होता है? The data which are compiled from the record of other is known as secondary data. किसी और से कंपाइल कर लिया जाए उसको हम सेकेंडरी डेटा बोलते हैं। जैसे आज की डेट में अगर आपको कोई डेटा काम इकट्ठा करना है, आपको ये पता करना है कि चलो भाई इंडिया के में जो मेल और फीमेल का रेशियो कितना है, कितने मेल पर कितने फीमेल है, तो दो तरीके हो सकते हैं कि आप या तो खुद ही रिसर्च करो, आप सेंसस करिए, आपके पास इतनी बड़ी मशीनरी हो कि पूरी इंडिया में घर घर जा कर के पता कर सके कि हर एक फैमिली में कितने मेल हैं और फीमेल हैं, और पूरा इंडिया का आप डेटा इकट्ठा करके आपको पता चले कि कितने मेल हैं और कितने फीमेल हैं। ऑब्वियस है ये डेटा किसी पर्सन का नहीं है, आप बस का नहीं है कि एक आदमी कोई इतना बड़ा डेटा एक सौ चालीस करोड़ लोगों का इकट्ठा कर पाए। तो ऐसे केसेस में हम काम कर सकते हैं कि अगर गवर्नमेंट ने ऑलरेडी काम किया हुआ है, अगर सेंसस किया हुआ है, तो गवर्नमेंट का डेटा हम लिख लें, गवर्नमेंट का डेटा हम यूज कर लें। गवर्नमेंट ने काम कर लिया, उस डेटा को हम खुद करने के बजाय हम उसके डेटा को यूज कर लें। तो जो गवर्नमेंट ने डेटा कलेक्ट करवाया था तो वो डेटा उसके लिए Primary Data था, अब उसने पब्लिश कर दिया। अब उसके डेटा को मैं ले रहा हूँ तो वो डेटा मेरे लिए, मैं अपने रिसर्च के लिए ले रहा हूँ तो वो डेटा मेरे लिए सेकेंडरी डेटा है। क्यों? क्योंकि मैंने खुद नहीं किया है, मैं किसी और का ले रहा हूँ। तो the data collected by an individual or his agent is primary data for him and secondary data for all others. अब मैं कोई काम करके अपना पेपर पब्लिश करता हूँ तो जो भी डेटा मैंने जनरेट किया मेरे लैब में वो मेरे लिए Primary Data है, लेकिन जब मैं पेपर पब्लिश कर दूंगा, रिसर्च पेपर पब्लिश कर दूंगा, वो पब्लिक डोमेन में आ जाएगा और मेरे वर्क को कोई यूज करता है तो वो डेटा उसके लिए सेकेंडरी डेटा हो जाएगा, लेकिन मैंने किया है तो वो मेरे लिए तो Primary Data है। So the secondary data are less expensive but it may not give all the necessary information. तो जो सेकेंडरी डेटा होता है वो फटाफट कहीं ना कहीं से ले ही लेना होता है आपको, तो एक्सपेंसिव नहीं होता है। और चूंकि ये दूसरे किसी और ने किया होगा, वो किस पर्पज के लिए किया होगा या डिपेंड करता है, तो हो सकता है उसकी जो इन्फॉर्मेशन है उसने अपने काम के लिए किया होगा, वो आपको सूट कर भी सकती है और थोड़ी बहुत नहीं भी कर सकती। तो secondary data can be compiled from either from published sources या अनपब्लिश्ड सोर्सेज, आप कहीं से भी ले सकते हैं। तो चलो हम बात करते हैं पब्लिश्ड सोर्सेज डेटा के क्या होते हैं और अनपब्लिश्ड डेटा क्या होता है। चलिए, तो पब्लिश्ड डेटा क्या हो सकता है? पब्लिश्ड डेटा ऐसा हो सकता है official publication of the central government, state government या लोकल गवर्नमेंट, है ना। तो गवर्नमेंट ने, सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो या लोकल गवर्नमेंट हो, उसने अपना डेटा कोई पब्लिश किया हो। Report of committee and commission, आपको पता होगा पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स में गवर्नमेंट बहुत सारी कमेटी बनाती है, कमीशन बनाती है, वो रिपोर्ट अपनी देती है, वो भी पब्लिश डेटा है। Publication brought about by research worker and educational associations, अगर किसी ने कोई रिसर्च किया है लेबोरेटरी में और उसने डेटा जनरेट किया, उसको पब्लिश किया, उसका डेटा आप यूज कर लेते हो। तो हमारे जो बायोलॉजिकल साइंसेस है, बायोलॉजिकल साइंस में जब अगर मैं कोई रिसर्च करता हूँ, मैं उसे पब्लिश कर देता हूँ, तो आप उसे ले सकते हो। Fourth, report and publication of trade association, chambers of commerce, bank etcetera. ऐसे लोग जो इकोनॉमिक्स के हैं या बिजनेस बिजनेस मैनेजमेंट के हैं, तो वो लोग डेटा कहाँ से ले सकते हैं? ट्रेड एसोसिएशन से, चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, बैंक का, डिपेंड करता है किस टाइप का रिसर्च वो कर रहे हैं। या fifth, official publication of foreign government और international bodies like U N O का कोई डेटा है या यूनेस्को का कोई डेटा है या डब्ल्यू एच ओ का कोई डेटा है। तो ये इतने सारे सोर्सेज हैं, ये डिपेंड करता है कि आप किस तरीके का डेटा लेंगे, आप किस तरीके का रिसर्च कर रहे हैं, आपकी डिमांड क्या है, आपकी ज़रूरत क्या है, उसके हिसाब से आप पब्लिश सोर्सेज को चुनते हैं।
तो देखते हैं कि अनपब्लिश्ड सोर्सेस क्या होते हैं, अनपब्लिश्ड डेटा क्या होता है, सोर्सेज ऑफ अनपब्लिश्ड डेटा। तो सोर्सेज ऑफ अनपब्लिश्ड डेटा का मतलब एग्जांपल देता हूँ, all statistical data are not published, सारे के सारे डेटा हर जगह पब्लिश नहीं होते, तो जो पब्लिश नहीं होते वो अनपब्लिश्ड हो गया, नॉन ये अनपब्लिश्ड डेटा हो गया। फॉर एग्जाम्पल जैसे village level official maintain record regarding area under crop crop production etcetera. इसका मतलब हो रहा है कि गांव के लेवल पर जो वहाँ के जो तलाटी होते हैं या जिनको आप लेखपाल बोलते हो या पटवारी बोलते हैं हिंदी भाषी क्षेत्रों में, तो पटवारी हो, लेखपाल हो या तलाटी मंत्री बोलते हैं यहाँ पे, तो गुजरात में, तो वो लोग डेटा क्या करते हैं, किसी भी जो ग्राम सभा का है तो वहाँ का डेटा वो इकट्ठा करते हैं कि किसने कितने खेत में, मतलब उनके जो ग्राम सभा में है वो कौन सी क्रॉप कितने एरिया में उगाई गई है, वो कहीं पर भी क्या होता है यूज, कहीं पब्लिश नहीं होता, किसी न्यूज़पेपर में नहीं आता, किसी रिपोर्ट में नहीं आता और किसी भी पब्लिश पब्लिकेशन में नहीं जाता है। लेकिन वो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो ग्राम सभा के लोग हैं वो उसे मेंटेन रखते हैं, तो वहां से डेटा आप ले सकते हैं। So they collect data detail for administrative purpose. Similarly, details collected by private organization regarding person, say, profit, sale, et cetera become secondary data and are used in certain survey. तो जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है उनका डेटा भी ले लिया जा सकता है, तो वो भी सारे अनपब्लिश्ड डेटा में आते हैं। Characteristics of secondary data, secondary data का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है? Secondary data should possess the following characteristics. क्या क्या उनके पास होना चाहिए? तो सेकेंडरी डेटा वो क्या होना चाहिए? They should be reliable, है ना। जो आप पब्लिश्ड या अनपब्लिश्ड सोर्सेज ले रहे हो वो रिलायबल होने चाहिए, भरोसेमंद होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो फॉल्सिफाई, एडुकेट होना चाहिए, आपके लिए सुटेबल होना चाहिए, एक्यूरेट होना चाहिए और कंप्लीट और कंसिस्टेंट होना चाहिए। तो ये कुछ रहे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सेकेंडरी डेटा। तो इस तरह से हमने आज बात किया कि Primary Data क्या होता है और सेकेंडरी डेटा क्या होता है। अगर हम इसको एक ही उसमें देखें कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है Primary Data और सेकेंडरी डेटा में, तो इस टेबल को आप देख सकते हो कि अगर हम ओरिजिनलिटी के टर्म में बात करें तो चूंकि आप अपने रिसर्च के लिए डेटा कलेक्ट करते हो तो वो ओरिजिनल डेटा होता है प्राइमरी वाला। So primary data are original because investigator himself collect them. जबकि जो सेकेंडरी डेटा होता है वो ओरिजिनल नहीं होता है क्योंकि वो किसी और के थ्रू किया गया होता है और हम उसे अपने वर्क में यूज कर लेते हैं। सुटेबिलिटी की बात करें तो सुटेबिलिटी का मतलब क्या हुआ, जब हम कोई एक्सपेरिमेंट करेंगे तो ऑब्वियस है हम डेटा इस तरह से कलेक्ट करेंगे कि वो हमारे वर्क के लिए सुटेबल हो। जबकि जो सेकेंडरी डेटा है वो किसी और ने किया होगा, वो हमारे वर्क के लिए सुटेबल हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। अगर थोड़ा बहुत नहीं है तो उसको हम थोड़ा बहुत अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। टाइम एंड लेबर, चूंकि Primary Data होता है उसे आपको खुद करना पड़ता है तो ऑब्वियस उसमें टाइम ज़्यादा लगेगा, तो टाइम ज़्यादा लगेगा तो कास्ट भी ज़्यादा लगेगी, मैन पावर ज़्यादा लगेगा। जबकि सेकेंडरी डेटा किसी का डेटा सीधा कॉपी कर लेना होता है या कोट कर लेना होता है, ठीक है। प्रिकॉशंस क्या है, क्योंकि आपका डेटा है वो कंसिस्टेंट है, उसमें ज़्यादा प्रिकॉशन रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन जब दूसरे का रेडीमेड डेटा आप लोगे तो उसको बहुत अच्छे से यूज करना पड़ेगा। तो ये रही हमारी बात कर ली हमने इसकी टाइप ऑफ डेटा और कलेक्शन ऑफ डेटा की। अब हम बात करते हैं कि हम डेटा का Classification कैसे करें, कितने तरीके का डेटा हो सकता है। तो पहला हमने देख लिया, चाहे वो Primary Data हो चाहे वो सेकेंडरी डेटा हो, तो उसका फर्दर जो Primary Data और सेकेंडरी डेटा है उसका हम Classification कैसे कर सकते हैं। तो classification is the process of arranging data into group और क्लासेस, है ना। ग्रुप या क्लासेस में उसको हम अरेंज कर सकते हैं। कैसे? According to the common character possessed by the individual item. क्या हो सकता है? Data can be classified on the basis of one or more of the following kinds. कौन कौन से? लाइक जियोग्राफी का बेसिस डेटा हो सकता है, क्रोनोलॉजी के बेसिस पे हो सकता है, quality data and quality data, quantity data. तो देखते हैं क्या करके इन सब। तो जियोग्राफिकल डेटा क्या हो सकता है? देखो जियोग्राफिकल आपको पता है, इसको स्पेशियल Classification भी बोलते हैं। जिससे डेटा कैसा हो सकता है, some data can be classified area wise, है ना, जैसे स्टेट है, टाउन है या कंट्री वाइज है। So data and area under crop in India can be classified as shown below. जैसे data and area under crop मतलब कितना, किस एरिया में कितना सारा क्रॉप कोई उगाया गया है, जैसे सेंट्रल एशिया इंडिया में कितना है एरिया, कितने हेक्टेयर में कोई क्रॉप उगाई गई है, वेस्ट में कितना उगाई गई है, नॉर्थ में कितना हेक्टेयर है, ईस्ट में कितना है, साउथ में कितना हेक्टेयर। तो आपको पता चल रहा है कि ये जियोग्राफिकली डेटा हमने अरेंज किया है, तो उसको बोलते हैं Geographical classification. ऐसा भी डेटा हो सकता है Chronological या टेम्पोरल या हिस्टोरिकल Classification, जब आपका कोई डेटा हो ईयर वाइज हो या टाइम वाइज हो। तो जैसे अगर कोई हम क्रॉप का प्रोडक्शन देखें तो किस ईयर में कितना हुआ था, तो nineteen ninety one, nineteen ninety two, nineteen ninety one में इतना टेन प्रोडक्शन हुआ था, नाइन्टी टू में इतना हुआ था, थ्री में नाइन्टी थ्री, नाइन्टी फोर में कितना हुआ था। कहने का मतलब बहुत सिंपल है, जब वो टाइम वाइज हो तो उसको क्या बोलते हैं, क्रोनोलॉजी। नेक्स्ट डेटा कैसा हो सकता है, it may be qualitative. तो क्वालिटेटिव में क्या हो सकता है कि जैसे यहाँ पर एग्जांपल देखिए कि अगर मान लिया किसी पर्टिकुलर एरिया में, किसी पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में या किसी पर्टिकुलर कंट्री में हम ऐसा एक बना सकते हैं, Qualitative Classification कर सकते हैं कि कितने फार्मर हैं जो मार्जिनल हैं, कितने हैं जो मीडियम लेवल के फार्मर हैं फार्मर हैं जिनकी जिनके पास मीडियम लेवल की उनके पास एग्रीकल्चर लैंड है, कितने हैं जो लार्ज बड़े फार्मर हैं, है ना। तो गवर्नमेंट को भी देखना है कि गवर्नमेंट को मान लिया कोई इंटरेस्ट में उनको छूट देनी है या लोन उनको माफ़ करना है, तो मार्जिनल वालों को कब कितना हम मार्जिनल रखें, कितना तक खेती होगी तो मार्जिनल होगा, कितना होगा जो मीडियम रेंज में आएंगे, कितना होंगे जो लार्ज आएंगे, तो छोटे किसानों को फायदा देना है कि बड़े को देना है, है ना। तो ये सब डेटा जो है, जो मार्जिनल है या मीडियम है या लार्ज है, ये आपका हो गया Qualitative Classification. तो Qualitative Classification ये अगेन दो तरीके का हो सकता है। पहला इसे बोलते हैं सिंपल Classification. सो ये सिर्फ एक ही क्वालिटी पे डिपेंड करता है, जैसे कल्टिवेबल लैंड है, है ना। तो इसके दो देखिए, कल्टिवेबल लैंड कैसी हो सकती है, रेनफेड एंड इरिगेटेड, मतलब उसमें खेती हो सकती है लैंड में, लेकिन खेती कैसे हो सकती है अगर वो इरिगेटेड, मतलब वहां पर सिंचाई की जा सकती है, वहां पर किसान के पास सुविधा है, वहां पर पानी पहुंच रहा है बोरिंग के थ्रू या किसी नहर के थ्रू या किसी थ्रू, मतलब वो इरिगेटेड है। और ऐसा एरिया जहाँ पर पैदावार तो होती है लेकिन वहाँ कैसे होगी, सिर्फ बारिश के पानी से होगी, उसको बोलेंगे रेनफेड। तो आप देख सकते हो कल्टिवेबल लैंड के दो टाइप, कौन कौन से, रेनफेड एंड इरिगेटेड।
जैसे एजुकेशन लेवल ऑफ फार्मर देखें तो या तो इलिटरेट होंगे या तो लिटरेट होंगे, दो ही चीज होगी। और जब कभी हम ऐसा बोलते हैं मैनीफोल्ड, एक से ज्यादा क्वालिटी अगर हम ले लें, जैसे यहाँ पर देखिए, जैसे नंबर ऑफ फार्मर है, नंबर ऑफ फार्म्स है, खेती की जो जगह है, नंबर ऑफ फार्म्स, या तो रेनफेड होगा या तो इरिगेटेड होगा। अब अगर रेनफेड होगा तो वहां पर क्या उगाया जा सकता है, क्या वहां पर फूड के क्रॉप उगाए जा सकते हैं या वेजिटेबल वगैरह उगाए जा सकते हैं। तो ये दो टाइप हो गया। इरिगेटेड है तो ठीक है, वहां पे फूड क्रॉप उगाया जा रहा है या वेज और सब्जियां वगैरह उगाई जा रही हैं। तो ये मैनीफोल्ड कई सारी चीज़ों को हम देख रहे हैं कि उसका भाई ठीक है रेनफेड और इरिगेटेड मतलब इरिगेशन मतलब वहाँ पे वाटर का सप्लाई कैसे हो रहा है, और दूसरा वहाँ पर उगाया क्या जा रहा है। तो एक से ज़्यादा जब क्वालिटी लेंगे तो उसको बोलेंगे मैनीफोल्ड Classification. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट लास्ट पढ़ते हैं Quantitative Classification, जहां पर some data can be classified in term of magnitude, है ना, जहां पर हम मैग्नीट्यूड लेंगे। The data on land holding by farmers in a block. Quantitative classification is based on the land holding which is the variable in this example. जैसे लैंड होल्डिंग हेक्टेयर है, लेस देन वन हेक्टेयर कितने फार्मर्स के पास है, वन टू टू हेक्टेयर कितने फार्मर के पास जमीन है, दो से पाँच हेक्टेयर कितने फार्मर के पास जमीन है, मोर देन पाँच हेक्टेयर वाले कितने फार्मर है। तो ये सब डेटा कैसा आ गया आपका Quantitative Classification. तो इतना तरीका आज हमने देखा कि डेटा कितने तरीके का हो सकता है, Primary Data हो सकता है और सेकेंडरी डेटा हो सकता है। Primary Data हम खुद करते हैं या अपने करवाते हैं अपने टीम से, जबकि जो सेकेंडरी डेटा होता है वो किसी और ने किया होता है, हम उसको अपने रिसर्च में यूज कर लेते हैं। और बाद में हमने देखा जब डेटा हमने कलेक्ट कर लिया, चाहे वो Primary Data हो चाहे वो सेकेंडरी डेटा हो, तो उसको हम अलग अलग तरीके से कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। तो ये हमारा आज बेसिक रहा कि type of data and classification of data. उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे पॉइंट समझ में आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो आप लाइक भी कर सकते हो, और हाँ अपने दोस्तों के साथ जो Statistics में स्ट्रगल कर रहे हो आप उनके साथ शेयर भी कर सकते हो। तो मिलते हैं जल्दी नए वीडियो के साथ। Till then take care, thank you, जय हिंद।